जीवन में हमेशा तनाव बना रहता है। ऐसा प्रतीत होता है कि पूरे परिवार से खुशियां रूठ गई है, समस्याएं मुंह बाए खड़ी है, प्रसन्न होने के मौके ही नहीं मिल पा रही है। नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। मैं हूं आचार्य सूरज शास्त्री और आप देख रहे हैं गुरु आश्रम। क्या आपको भी ऐसा लगता है कि बरसों बीत गए, मन प्रसन्न ही नहीं रहता? कुछ न कुछ बातें ऐसी हो जाती है कि मूड ऑफ रहता है। कहीं शादी विवाह पार्टी में भी जाते हैं तो चुपचाप सा बैठे रहते हैं, बहुत ज़्यादा हंसने के मौके नहीं मिलते या इच्छा ही नहीं होती। यदि ऐसी समस्या से आप जूझ रहे हैं तो वास्तु में पूर्व का दिशा आपका डिस्टर्ब हो सकता है। नॉर्थ ईस्ट का जोन, उत्तर और पूर्व का कोना हमारा नॉर्थ ईस्ट का जोन है और मिडिल में ईस्ट का जोन। इसके मध्य में एक जोन होता है फन और एंजॉयमेंट। लाइफ में जो प्रसन्नता और खुशियां मिलनी है वह यही क्षेत्र देता है। आपने देखा होगा कुछ व्यक्ति को, कुछ परिवार को कटे कटे से रहते हैं, न जाने कौन सी समस्या उन्हें घिरी रहती है। इस क्षेत्र में यदि डिस्टरबेंस है आपके घर में या किसी के भी घर में, ऐसे लोगों को प्रसन्न होने के मौके बहुत कम मिलते हैं। ऐसा लगता है कि कोई ना कोई समस्या खड़ी है, कोई मौके भी प्रसन्न होने के आए तो भी उनका मन उदास और बुझा बुझा सा रहता है, कहीं कोई दूसरी समस्या तो क्रिएट नहीं होगी या पिछला कोई समस्या पीछा नहीं छोड़ रही है। आप देखें कि इस क्षेत्र में आपने कहीं टॉयलेट तो नहीं बना रखा है, इस क्षेत्र में कहीं शौचालय टैंक तो नहीं है। यदि शौचालय निर्माण करके रखा है तो हैप्पीनेस में कमी आ सकती है, प्रसन्न होने के मौके कम मिलेंगे। ये खुशियों को डिस्पोज ऑफ कर सकता है। इस क्षेत्र में रसोई तो नहीं बना, इस क्षेत्र में आपने स्टोरेज तो नहीं बना कर रखा है, खास करके बेकार की चीज़ों का स्टोरेज तो नहीं है।
इस क्षेत्र में कहीं प्योर व्हाइट या येलो कलर, डीप येलो का तो प्रयोग नहीं है। यदि आपको लगता है कि प्रसन्नता रूठ सी गई है, खुशियां दूर चली गई है, तो कहीं ना कहीं ये क्षेत्र आपका डिस्टर्ब हो सकता है। ये जो साढ़े बाईस डिग्री का क्षेत्र है, जिसे ईस्ट नॉर्थ ईस्ट कहा गया है, इस क्षेत्र में इंद्र और जयंत ये जो देवता फील्ड आते हैं, इसके जो एनर्जी है वो आपके खुशियों से, प्रसन्नता से सीधा जुड़ा हुआ है। इस एनर्जी क्षेत्र में अनवांटेड या इसके विपरीत या किसी गलत चीज़ों का निर्माण बड़ा समस्या क्रिएट कर सकता है। तो इस क्षेत्र को क्लीन रखें, साफ सुथरा रखें। इस क्षेत्र में बेडरूम बना सकते हैं, बैठक बना सकते हैं, स्टडी कक्ष बनाया जा सकता है, पूजा कक्ष बनाया जा सकता है, स्टोरेज नहीं बनाया जा सकता, शौचालय नहीं बनाया जा सकता, रसोई नहीं बनाया जा सकता, सीढ़ियाँ यहाँ की एनर्जी को दबा देगी, सेप्टिक टैंक बिल्कुल नहीं। बहुत सारी चीज़ें हैं, उन्हें देखकर हमें वास्तु पर वर्क किया जाता है। आज के अंक में इतना ही, मिलते हैं अगले अंक में। धन्यवाद।